नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है स्टार मिस्को न्यूज़ में। दोस्तों आप सब कैसे हैं? उम्मीद है अच्छे ही होंगे। दोस्तों आज मैं उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की कुछ भर्तियों के परिणामों के संबंध में आपको बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारियां इस वीडियो में देने वाला हूं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले जो मेरे चैनल पर नए व्यूअर्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको किसी भी भर्ती के संबंध में या परिणाम के संबंध में कोई भी न्यूज़ सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। दोस्तों कुछ परिणामों के संबंध में मुझे कुछ अपडेट प्राप्त हुआ है, ठीक है, और वही अपडेट मैं आपको देना चाहता हूं। देखिए सबसे पहला जो अपडेट है वो है आपका युवा कल्याण अधिकारी के परिणाम के संबंध में। दोस्तों जितने भी बच्चे युवा कल्याण अधिकारी के परिणाम का इंतजार कर रहे हैं उनके लिए बहुत अच्छी खबर है। युवा कल्याण अधिकारी का जो परिणाम है वो आपका मार्च के महीने में ही जारी हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, युवा कल्याण वाले बच्चे बिल्कुल तैयार रहें। 15 से 20 मार्च तक आपका परिणाम जारी कर दिया जाएगा आयोग की वेबसाइट पर, ठीक है। आपको बता दूं जो भी खबर मैं दे रहा हूं बिल्कुल ऑफिशियल दे रहा हूं और बिल्कुल आयोग के कर्मचारी द्वारा जो न्यूज़ प्राप्त हुई है बिल्कुल वही आपको दे रहा हूं। और आपने देखा भी होगा, आपको मैंने पहले न्यूज़ दी थी केन सुपरवाइज़र के परिणाम की, और केन सुपरवाइज़र का परिणाम जिस दिन न्यूज़ दी थी उसी दिन आपको परिणाम देखने को मिल गया था, ठीक है। और पिछले कई परिणाम की आपकी मैंने न्यूज़ दी है और वो न्यूज़ मेरी एकदम सही साबित हुई है, ये आपने पिछले कुछ टाइम में देख ही लिया होगा, ठीक है। तो जो न्यूज़ दोस्तों दे रहा हूँ मैं वो एकदम ऑफिशियल दे रहा हूँ, एकदम आयोग के अंदर से दे रहा हूँ, ठीक है। तो युवा कल्याण अधिकारी वाले बच्चे इस महीने में उनका इंतजार समाप्त हो जाएगा और 20 मार्च के पहले पहले आपका परिणाम घोषित कर दिया जाएगा, ठीक है। अब मैं बात करने वाला हूं मंडी परिषद के परिणाम की। जी हाँ दोस्तों, बच्चे बार-बार कमेंट करके पूछते हैं कि सर मंडी परिषद का परिणाम कब तक जारी होगा। दोस्तों आपको बता दूं मंडी परिषद के परिणाम में अभी समय लगेगा। 10 से 12 दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी और आपको बताया था कि मंडी परिषद का परिणाम अभी आपका नहीं आने वाला। फिर उस बात पर कुछ बच्चों ने गलत कमेंट भी किए थे, ठीक है। तो आपको मैं सूचना अब भी यही दे रहा हूं कि मार्च के महीने में मंडी परिषद का परिणाम नहीं आएगा, ठीक है। तो बच्चे उल्टा सीधा कमेंट ना करें, जो जानकारी मिलती है बिल्कुल वही आपको दी जाती है, ठीक है। सूचना पहले मुझे ये मिली थी 10-12 दिन पहले कि परिणाम आपका जारी मंडी परिषद का नहीं होगा, और सूचना अब भी यही मिली है कि मंडी का परिणाम इस महीने में भी जारी नहीं होने वाला, मार्च में तो आने वाला नहीं है, एकदम कन्फर्म है, ठीक है। और कब तक आएगा ये खबर मैं आपको मार्च के लास्ट तक दे पाऊंगा।
ठीक है, तो ये अपडेट है मंडी परिषद के परिणाम का। दोस्तों, अब बात करता हूं मैं तीसरी भर्ती के संबंध में, और वो तीसरी भर्ती है लोअर सबऑर्डिनेट 2016, जिसको हम लोअर टू के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों, लोअर टू वाले बच्चे जो हैं बहुत लंबे समय से अपने परिणाम का इंतजार कर रहे हैं और आपको बता दूं पाँच साल पुरानी ये भर्ती हो चुकी है। जिस तरह से केन सुपरवाइजर की भर्ती थी वही भर्ती लोअर टू बन चुकी है। पाँच साल पुरानी ये भर्ती है, साढ़े चार पाँच साल पुरानी। तो लोअर टू के परिणाम के लिए भी मुझे एक अच्छी खबर प्राप्त हुई है। जी हाँ दोस्तों, लोअर टू वाले छात्रों का जो इंतजार है वो मार्च में समाप्त होने के चांस हैं। इस पर मैं हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हूँ, आपको पहले बताना चाहता हूँ, लेकिन सूचना है कि हाँ, ये परिणाम मार्च के लास्ट तक जारी होने की संभावना है। इस परिणाम की, ये परिणाम हो सकता है अप्रैल तक ना जाए। ठीक है, तो मार्च में लोअर टू वालों को खुशखबरी मिल सकती है। दोस्तों, अब बात करता हूं मैं स्टेनोग्राफर भर्ती के फाइनल रिजल्ट की। ठीक है, तो स्टेनोग्राफर भर्ती के जो फाइनल रिजल्ट है उसका परिणाम अप्रैल के शुरुआत में जारी हो सकता है। ठीक है, स्टेनो वाले बच्चों को खुशखबरी मिल सकती है अप्रैल के प्रथम सप्ताह में, और अप्रैल के प्रथम सप्ताह में स्टेनोग्राफर भर्ती का अंतिम परिणाम जारी हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब बात करता हूं आपकी अगली भर्ती के संबंध में, और वो भर्ती है जूनियर असिस्टेंट भर्ती 2019 का लिखित परीक्षा का परिणाम, जिसके बच्चे भी बहुत लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं। ठीक है, तो ये जो पांचवी भर्ती बता रहा हूं मैं आपको, जूनियर असिस्टेंट 2019, इसका परिणाम में अभी आपको समय लगेगा। मार्च के महीने में भी इसका परिणाम जारी नहीं होगा, ये बात आप समझ लीजिए। ठीक है, जो जानकारी दे रहा हूं एकदम सटीक दे रहा हूं, एकदम सही दे रहा हूं, और आने वाले समय के अंदर आपको खुद पता लग जाएगा कि मेरी बात कितनी सच हुई है। ठीक है, तो भैया जूनियर असिस्टेंट 2019 वालों बच्चों को मार्च के महीने में खुशखबरी नहीं मिलेगी, और उनको खुशखबरी कब मिलेगी इसकी सूचना आपको मार्च के लास्ट तक ही मैं दे पाऊंगा। ठीक है, तो ये खबर हो गई युवा कल्याण अधिकारी लोअर 2016, स्टेनो फाइनल रिजल्ट 2016 और आपका मंडी परिषद और आपका जूनियर असिस्टेंट 2019, ये खबर हो गई इन पांचों भर्तियों के संबंध में। ठीक है दोस्तों, और किसी भर्ती के बारे में अगर कोई अपडेट मिलेगा तुरंत आपको सूचित कर दिया जाएगा।